अभिवादन स्वीकार कीजिए Brajesh Misra का और आप देखना शुरू कर चुके हैं TheDebate. बहनों भाइयों, राज्यसभा में कल जो कुछ भी हुआ UTTAR PRADEsh में चुनावों को लेकर, उसके पश्चात UTTAR PRADEsh की राजनीति में बड़े परिवर्तन देखने को मिल रहे हैं और निश्चित तौर पर आने वाला लोकसभा चुनाव कल हुई क्रॉस वोटिंग के बाद बहुत प्रभावित होने वाला है। विशेष तौर पर अमेठी और रायबरेली का क्षेत्र, जहां के तीन एमएलए Samajwadi Party का साथ छोड़कर एक तरह से दो तो ऑफिशियली चले गए हैं और एक अनऑफिशियली गैर हाजिर रही है। इसका मतलब कि आने वाले वक्त में इस क्षेत्र में भारतीय जनता पार्टी ने वो काम कर दिया है कि Samajwadi Party और Congress के लिए काफ़ी मुश्किलें उत्पन्न कर दी हैं। इसका इंपैक्ट क्या पड़ने वाला है? सात विधायकों की क्रॉस वोटिंग, एक का गैर हाजिर रहना, आठ विधायकों का एक तरह BJP ने अपने पाले में लिया, इसके राजनीतिक परिणाम क्या होने वाले हैं, आज चर्चा हम इस विषय पर करने वाले हैं। बहनों भाइयों, UTTAR PRADEsh की राजनीति में कोई ना कोई एक बड़ा धमाका होता है और कभी-कभी इतने बड़े धमाके होते हैं कि जिसकी कल्पना कोई नहीं करता। एक, दो, तीन, चार नहीं बल्कि आठ आठ विधायकों को अपोजिशन से तोड़कर भारतीय जनता पार्टी ने अपनी ताकत का इजहार कर दिया है। अब जब अपोजिशन के इतने बड़े तादाद में एमएलए तोड़े गए हैं तो भारतीय जनता पार्टी का मकसद सिर्फ राज्यसभा चुनाव जीतना नहीं रहा होगा, सिर्फ एक प्रत्याशी को जिता लेना उनका राजनीतिक मकसद नहीं रहा होगा। लोकसभा के चुनाव में इसका इंपैक्ट बेहद महत्वपूर्ण है और आज DEBATE में हम ये इंपैक्ट असेसमेंट करेंगे, यानी जो कुछ भी हुआ है, जितनी तादाद में एमएलएज गए हैं, इनके जाने से अपोजिशन का नुकसान क्या है और भारतीय जनता पार्टी ने बेनिफिट क्या हासिल किया। राजनीति में सिर्फ ये एक पहलू हो सकता है कि संजय सेठ या भारतीय जनता पार्टी आठवें कैंडिडेट को जिताने के लिए इतने विधायक लेके आई हो, ये तस्वीर का एक पहलू हो सकता है, लेकिन इसका जो सबसे मजबूत पहलू है वो है आने वाला चुनाव। मेजर ऑपरेशन कहाँ हुआ है? अमेठी, रायबरेली। मनोज पांडे ऊंचाहार में अजेय साबित हो रहे थे। दो दो चुनाव में विपरीत परिस्थितियों के बावजूद वो जीत कर आते थे। यही हालात राकेश प्रताप सिंह के थे और अमेठी की सीट जीतने के बाद गायत्री प्रजापति की फैमिली का दबदबा उस क्षेत्र में बढ़ा था। अब BJP के लिए प्रतिष्ठा वो अठहत्तर सीट नहीं है, अब प्रतिष्ठा उनकी रायबरेली और अमेठी है। अमेठी पहले से उनके कब्जे में है और उसे इंश्योर करना है कि वो ज़्यादा मार्जिन से जीत कर आए। अब असला असली टारगेट है रायबरेली। तो रायबरेली में सब तो BJP में आ गए थे, बचे कौन थे रायबरेली में अपोजिशन में? मनोज पांडे।
मनोज पांडे ऊंचाहार की सीट विपरीत परिस्थिति में जीत कर आते थे। तो रायबरेली में Congress कितना भी ताकतवर प्रत्याशी दे, गांधी फैमिली से भी कोई आए, तो अब अपोजिशन में उसे कौन मिलेगा? कोई नहीं। साथी कोई विधायक मिलेगा? नहीं। ताकतवर कोई अपोजिशन लीडर मिलेगा? नहीं। क्यों? क्योंकि मनोज पांडे चले गए अब BJP के साथ। तो रायबरेली हो गया क्लियर, अमेठी का रास्ता आसान। एक्चुअली ऑपरेशन Congress के साथ हुआ है, कांड Samajwadi Party में हुआ, पर ठीक कहां किया, किसको किया गया? Congress को। नुकसान किसका हुआ है? Congress का एक्चुअली ग्राउंड पर। Samajwadi Party तो दो तीन झटके खा चुकी है। अब असली एग्जामिनेशन फिर अभी लोकसभा के चुनाव के पहले आएगा एमएलसी का चुनाव। सब मिलाकर जो Samajwadi Party के पास अपने सहयोगी दलों से और एक आध राजभर की पार्टी से लाने के बाद अब बचे कितने हैं? सौ, टोटल हंड्रेड। अब एमएलसी के चुनाव में इस पर अग्नि परीक्षा है कि एमएलसी के चुनाव में क्या ये सौ इंटैक्ट रहेंगे या इसमें भी बिखराव होगा। और बहन भाइयों, परंपरागत तरीके से बहुजन समाज पार्टी ने BJP को वोट दिया, तो BJP के पास दोस्त, मित्र, सहयोगी, बाहर से आने वाले, ये सब मिला के उनके पास संख्या कितनी हो गई है? दो सौ पंचानवे, टू नाइन्टी फाइव। इस वक्त BJP के समर्थक और BJP के कुल मिलाकर सदन में कितने सदस्य हो गए जो उनका सपोर्ट करते हैं? इसमें बागी भी शामिल हैं, सहयोगी भी शामिल हैं, राजा भैया भी शामिल हैं, निर्दलीय भी शामिल हैं, BSP के एमएलए भी शामिल हैं। 295 की स्ट्रेंथ है उनकी। और अपोजिशन के पास कुल कितने बचे हैं? सौ, हंड्रेड। अब एमएलसी का चुनाव है और उसके बाद पार्लियामेंट चुनाव है, ऑपरेशन अभी बाकी है। कुछ बयान सुने।
कुछ लोग जान बचाने के लिए और कुछ लोग दबाव में और कुछ लोग सम्मान पाने के लिए गए हैं। हमें उम्मीद है उन्हें सम्मान जल्दी मिलेगा। देखिए, ऐसा है कोई विवाद नहीं हुआ। हमने कहा कि सब अंतरात्मा से आप वोट दे दिए। अगर आपकी अंतरात्मा BJP को कहती है BJP को वोट दीजिए, अगर अंतरात्मा कहती है सपा को वोट दीजिए सपा को वोट दीजिए। जिस तरीके से कभी समुद्र मंथन हुआ था, उस बार ये संविधान मंथन होने जा रहा है।
खरीद फरोख्त, दबाव और लालच, तमाम सब चीज़ों को देकर Samajwadi Party को तोड़ने का प्रयास किया है। मैं समझता हूं कि इसका जवाब जनता दे रही है, क्योंकि इंडिया गठबंधन मजबूती से आगे बढ़ रहा है, ताकत के साथ बढ़ रहा है और यही घबराहट है भारतीय जनता पार्टी को। इसी के तहत ये सब तोड़फोड़ करने का इन लोगों ने काम।
दल बदल भाजपा नहीं कराती है। लोगों का अगर दिल बदला होगा तो उन्होंने अंतरात्मा की आवाज़ पर अगर मतदान किया होगा तो मैं उनका स्वागत करता हूं, लेकिन भाजपा के पास अपने आठों प्रत्याशी जिताने के लिए पहले से नंबर निर्धारित थे।
बहनों भाइयों, आज की परिचर्चा को आगे बढ़ाएंगे। एस एन सिंह UTTAR PRADEsh में भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता हैं, सुरेंद्र राजपूत Congress के प्रवक्ता हैं, रोहित अग्रवाल राष्ट्रीय लोकदल से हैं, दीपक रंजन Samajwadi Party से हैं, डॉक्टर एम एच खान और जाने माने पत्रकार संजय बेचन जी भी मुझे ज्वाइन कर चुके हैं और VIRENDRA SINGH जी हमारे स्टेट हेड। आप सबका बहुत शुक्रिया और धन्यवाद इस।